नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta dot com. Bombay high court ने शुक्रवार को एक ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए मुंबई की हाजी अली दरगाह में मजार के भीतर महिलाओं को जाने की अनुमति दे दी है। इस रोक को कोर्ट ने यह कहते हुए हटाया कि संविधान के अनुच्छेद 14, 15, 19 और 21 में महिलाओं और पुरुषों को समानता का दर्जा दिया गया है, लेकिन महिलाओं के मजार के अंदर तक जाने पर लगी रोक इसका उल्लंघन करती है। कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि दरगाह के अंदर महिलाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी हाजी अली दरगाह प्रशासन की होगी। आपको बता दें कि साल 2011 तक सभी महिलाओं को दरगाह के अंदर तक जाने की अनुमति थी, लेकिन साल 2012 में इस पर रोक लगा दी गई, जिसके खिलाफ मुस्लिम महिला आंदोलन नाम की संस्था ने बॉम्बे हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी। कोर्ट का फैसला आने के बाद सामाजिक कार्यकर्ता Tripti Desai ने खुशी जताई है। उन्होंने कहा कि यह एक ऐतिहासिक और बड़ी जीत है। वहीं दूसरी ओर हाजी अली प्रशासन का कहना है कि इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जाएगी, जिसके चलते बॉम्बे हाई कोर्ट का यह आदेश छह हफ्ते तक तत्काल प्रभाव से लागू नहीं हो पाएगा। महिलाओं के प्रवेश की मांग को लेकर दो साल से कोर्ट में यह मामला चल रहा था। इससे पहले महाराष्ट्र सरकार ने भी महिलाओं के प्रवेश पर लगी रोक को गलत बताया था। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।